हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम आ, कुछ न्यूमेरिकल करने वाले हैं। Electrostatics का कंटिन्यूएशन है ये, ठीक है। चैप्टर टू जो है हमारा ख़त्म हो चुका है। उसका लास्ट वीडियो जो था वो इलेक्ट्रोस्टैटिक का चैप्टर टू का, उसमें कुछ न्यूमेरिकल्स मैंने करवाया था और मैंने तुम्हें ये बताया था कि अगले जो भी वीडियोस होंगे उसमें सिर्फ हम न्यूमेरिकल्स ही करेंगे, ठीक है। और अगर तुमने देखा होगा लास्ट वीडियो में, वहाँ पे सर्किट डायग्राम रिलेटेड कैपेसिटर का जो कॉम्बिनेशन होता है सीरीज और पैरेलल, तो उसके रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स हमने किए थे और मैंने कुछ Numericals होमवर्क भी दिया है। तो मुझे लगता है कि वो तुम कर रहे हो या फिर कर पा रहे हो या फिर समझ रहे हो सिचुएशन को कि कैसे हैंडल करना है, मतलब सर्किट डायग्राम वाला न्यूमेरिकल तुम्हें कैसे करना होगा, ठीक है। वो कॉम्बिनेशन सीरीज पैरेलल में जो इक्विवेलेंट Capacitance होता है वो फॉर्मूला तुम्हें याद होना चाहिए कि सीरीज में कैसे होगा, पैरेलल में कैसे करना है, है ना, इक्विवेलेंट Capacitance कैसे निकालना है। और एक चीज़ मैंने बताया था कि सीरीज़ में कौन सा फिजिकल क्वांटिटी सेम होता है और सीरीज़ में कौन सा डिफरेंट होगा, मतलब कौन सा फिजिकल क्वांटिटी, मतलब तुम्हारे पास चार्ज एक फिजिकल क्वांटिटी होगा और <clears throat> potential एक फिजिकल क्वांटिटी होगा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये चार्ज है और ये पोटेंशियल है। तो ये सीरीज़ में जो होता है, सीरीज़ में जो होता है चार्ज जो होगा वो सेम होगा और पोटेंशियल जो होगा वो डिफरेंट होगा, है ना। और पैरेलल कनेक्शन हो कैपेसिटर का, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, चार्ज जो होगा वो डिफरेंट हो जाता है बट पोटेंशियल जो होगा वो सेम हो जाता है। तो ये थोड़ा सा आ, मैंने रिपीट किया हुआ है लास्ट वीडियो में, यही सब सीखा था और ये इंपॉर्टेंट भी था, मैंने कहा भी था ये चीज़ वेरी इंपॉर्टेंट है किसके पॉइंट ऑफ व्यू से कि हम जब न्यूमेरिकल करेंगे तो इस इन चीज़ों को हम याद रखेंगे। इक्विवेलेंट Capacitance का तो फॉर्मूला याद रखना ही है, उसके साथ साथ तुम्हें ये वाला चीज़ भी याद रखना है, क्योंकि तुम्हें जब सर्किट डायग्राम तुम करोगे तो इसी के बेसिस पे ही तुम ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व करोगे और इस ये याद रहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन हो तभी तुम कर पाओगे, ठीक है। तो चलो आज के प्रॉब्लम्स के बारे में बात करते हैं। तो एक प्रॉब्लम लेते हैं, चलो एक क्वेश्चन मैं ऐसे लूँगा, अब तो सिर्फ Numericals है, सारा थ्योरी ख़त्म हो चुका है ना, सिर्फ न्यूमेरिकल करना है, मज़ा आएगा। चलो एक प्रॉब्लम ऐसे लेते हैं, एक कैपेसिटर ऐसा है, ये तुम्हारे पास एक सर्किट डायग्राम है, ठीक है। ये मान लो सी है, ये ट्वाइस सी है, ये थ्राइस सी है, ये फोर सी है और ये वी है, ठीक है।
ड्रॉ कर लो अपने कॉपी पे। ये सारा स्ट्रेट इक्वल इक्वल लाइंस होना चाहिए, ठीक है? पैरेलल लाइंस होना चाहिए। इसमें डिफरेंस देखना, ये बड़ा और ये छोटा होना चाहिए, बैटरी है। तो देखो ये एक सर्किट डायग्राम मैंने ड्रॉ किया है। तो इससे पहले भी कुछ डायग्राम्स मैंने सॉल्व करवाया है, ठीक है? तो फिर से एक बार इसको अच्छी तरीके से समझते हैं। ये जो डायग्राम है तुम्हें, तुम्हारे पास तो मान लो कुछ कुछ क्वेश्चन मैं तो लिखूँगा यहाँ पे क्या डिटरमाइन करना है, वो बात की बात है। पहले ना तुम इस डायग्राम को देख के तुम खुद से बताओ कि इससे तुम क्या कर सकते हो, इसका तुम क्या कर सकते हो मतलब। तो एक तो तुम चीज़ ऐसे बता सकते हो, सर इस डाय इस डायग्राम में हम इक्विवेलेंट Capacitance जो होगा, इक्विवेलेंट Capacitance जो होगा वो निकाल पाएँगे, है ना? इस डायग्राम से तुम इक्विवेलेंट Capacitance निकाल पाओगे, आराम से निकाल पाओगे। बट उसका प्रोसीड्योर क्या होगा? यहाँ पे जो तुम्हारे पास सिस्टम है उसको तुम्हें देखना है कि कौन कौन सा चीज़ सीरीज में है और कौन कौन सा चीज़ पैरेलल में है, है ना? अगर तुम्हें यहाँ पे दे मतलब ये समझने में दिक्कत हो रहा है कि कौन कौन सा चीज़ चीज़ सीरीज में है, कौन कौन सा मतलब कैपेसिटर जो कनेक्टेड है वो सीरीज में कनेक्टेड है या फिर कौन सा पैरेलल में कनेक्टेड है, तो उसके लिए तुम्हारे पास क्या फंडा था, मैंने कैसे बताया था, क्या बताया था तुम्हें कि तुम ऐसे याद करो कि ये यहाँ से एक पॉजिटिव क्यू चार्ज आ रहा है, मूव कर रहा होगा, ये बैटरी है तो चार्ज मूव कर रहा होगा, ठीक है। इसका क्वेश्चन क्या है वो मैं बाद में बताऊंगा, इसका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कुछ क्वेश्चन यहाँ पे लिख दूंगा मैं, ठीक है। पहले खुद से बताओ क्वेश्चन क्या हो सकता है। एक क्वेश्चन तो ऐसा हो सकता है what is the equivalent capacitance, हो सकता है ये क्वेश्चन। तो इक्विवेलेंट Capacitance में हमें इक्विवेलेंट Capacitance निकालने के लिए तो हमें पता होना चाहिए ना कि सीरीज में कौन सा है, पैरेलल में कौन सा है। तो कैसे सॉल्व करें? तो सॉल्व ऐसे करें कि यहाँ से अगर पॉजिटिव चार्ज एक निकला प्लस क्यू, तो ये यहाँ तक गया, यहाँ तक जब पहुँच गया तब इसको लगा कि मेरे पास तो भाई दो रूट है, दो रूट है, मतलब ये यहाँ पे Q1 और यहाँ पे Q2 ऐसे डिवाइड हो जाएगा, है ना, समझ रहे हो। अब देखो, अब ये जो Q2 है, अब जो ये Q2 है वो ऐसे जाएगा, यहाँ से, यहाँ से जाएगा, तो यहाँ से Q2 निकल गया, ये ऐसे जा रहा है, यहाँ पे सारा कनेक्शन इसको सीरीज में मिल रहा है, ये, ये और ये वाला सीरीज में है ना, डायरेक्ट पॉजिटिव ये नेगेटिव, नेगेटिव से लगे सिर्फ पॉजिटिव, फिर ऐसे आया है ना। तो ये Q2 वाला चार्ज इससे निकल गया, फिर यहाँ से गया, इसमें भी सेम चार्ज आएगा सीरीज में और इसमें भी सेम, मतलब यहाँ से Q2 आ गया। तो एक चीज़ क्लियर है, एक चीज़ समझो बात को कि अगर तुम्हें क्वेश्चन में ऐसा पूछा गया कि इसमें कितना चार्ज है, तो Q2 का वैल्यू जो भी होगा, यहाँ पे तो मैंने न्यूमेरिकल कोई वैल्यू नहीं दिया, देखो C है, C का कोई वैल्यू नहीं दिया, मान लो C का वैल्यू होता है फाइव माइक्रोफेराड, तो टू इंटू फाइव मतलब ये हो गया तुम्हारे पास टेन माइक्रोफेराड, ये फिफ्टीन और ये ट्वेंटी हो जाएगा। तो ये तो न्यूमेरिकल वैल्यू, यहाँ पे भी देखो V लिखा हुआ है, मान लो टेन वोल्ट है, मैंने ऐसे कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू दिया हुआ नहीं है, ठीक है।
तो वैसे समझो, अगर न्यूमेरिकल वैल्यू होता तो Q2 तुम निकाल सकते थे, अगर ये सारा न्यूमेरिकली गिवन होता। तो मतलब तुम्हें अगर क्वेश्चन ये पूछता है कि इसमें, इस वाले जो कैपेसिटर है इसमें कितना चार्ज जाएगा, तो देखो अगर मैं किसी भी तरीके से, अगर मुझे न्यूमेरिकल वैल्यू दिया हुआ होता है तो मैं Q1 और Q2 निकाल सकता हूँ, Q1 और Q2 निकाल सकता हूँ, ठीक है। अब तुम कहोगे सर Q1 Q2 निकाल सकते हो तो फिर तो Q भी निकाल सकते हो, क्योंकि Q should be Q1 plus Q2। Obviously मैं ये तीनों फिजिकल क्वांटिटी निकाल सकता हूँ। कब? जब मुझे ये वाला न्यूमेरिकल वैल्यू तुम, तुम अगर दे दोगे तो मैं Q1 Q2 ये निकाल सकता हूँ, ठीक है। अब बात सुनो, मैंने क्या कहा कि अगर मुझसे क्वेश्चन ऐसे पूछे कि जो 2C वाला कैपेसिटर है ना, इससे कितना चार्ज गया, तो कैसे निकालेंगे? तो हम वही प्रोसीजर अप्लाई करेंगे जिससे कि हमारे पास Q2 वाला चार्ज निकल जाए। तो जब मैंने Q2 charge निकाल लिया तब मैं कहूँगा कि देखो इससे भी Q2 ही जा रहा है, इससे भी Q2 ही जा रहा है। तो मुझसे क्वेश्चन पूछा गया कि 2C वाला कैपेसिटर से कितना जाएगा, जो भी वैल्यू मैं निकालूंगा, प्रॉब्लम को सॉल्व करके निकालूंगा किसका, Q2 का, वही आंसर इसके लिए होगा। अगर मुझे पूछा गया कि भाई ये C वाला जो कैपेसिटर है इससे कितना चार्ज गया, इससे भी तो Q2 ही गया, इससे भी तो Q2 ही गया, बट इससे, इससे Q1 गया। फिर ये Q2 यहाँ से आ जाएगा और ये Q1 ऐसे घूम के यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे कैपिटल Q, मतलब जितना चार्ज यहाँ से गया है उतना चार्ज फिर से यहाँ पे आ गया, है ना। यहाँ से Q2 ऐसे चला जाएगा और ये Q1 ऐसे होते ऐसे चला जाएगा, तो यहाँ पे Q1 plus Q2 आ गया, फिर से क्या आ गया, Q आ गया, ऐसे करके, ठीक है। ये वाला चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है समझने के लिए, मतलब तुम्हें ये पता होना चाहिए कि इस सर्किट में क्या-क्या हो रहा है। तो पहली बात क्या पता चला कि यहाँ से मैं अगर चार्ज एक भेजता हूँ कैपिटल Q, ठीक है, मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा, कुछ भी क्वेश्चन यहाँ पे नहीं लिखा, माइंड it, ठीक है, पहले समझने की कोशिश करते हैं सर्किट डायग्राम को, वरना नहीं कर पाओगे। तो कैपिटल Q निकला, फिर ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। इससे एक चीज पता चला कि भाई साहब यहाँ से तो Q1 charge ही जाएगा, बट Q2 charge इन तीनों में सेम जाएगा। क्यों? क्योंकि सीरीज में है ना, तीनों सीरीज में तो चार्ज सेम होता है। अगर हमें ट्रिकी क्वेश्चन पूछता है कि भाई यहाँ से कितना चार्ज आएगा, जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे और Q2 का वैल्यू निकालेंगे, वही इसका भी होगा चार्ज इससे क्रॉस, है ना। क्लियर है? और कुछ बता सकते हैं इस डायग्राम से? हाँ बता सकते हैं। कैसे? अब तो मैंने चार्ज की बात बताया, इसमें Q1 charge होगा पूरे सिस्टम के लिए तो Q charge होगा, ठीक है, इसमें भी Q2 वाला चार्ज, इसमें भी Q2 वाला चार्ज, इसमें भी Q2 वाला चार्ज। अब एक चीज बताओ, इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा यहाँ पे, इसको रब कर दूं अच्छी तरीके से समझोगे, फिर से डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूँ, बाद में कहोगे कि एक ही डायग्राम है इसी में आप बार बार ड्रॉ कर रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा।
इस प्रॉब्लम को तुम बारीकी से जो मैं थ्योरी बता रहा हूँ ना, लगे तो नोट करके लिख लो, समझ लो बात को। ये पोटेंशियल है। अब मैंने कहा कि भाई यहाँ से अगर कैपिटल क्यू चार्ज गया तो यहाँ पे एक और यहाँ पे एक चार्ज गया होगा, यहाँ पे मान लो Q1, यहाँ पे मान लो Q2। इसका मतलब क्या है? इसका और एक मतलब है कि यहाँ का जो पोटेंशियल होगा, यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल, इन दोनों पॉइंट्स का पोटेंशियल, मतलब ये वाला चीज़ और बाकी तीनों, ये वाला चीज़, ये दोनों तो पैरेलल हो गया। कैसे पता चला? क्योंकि पैरेलल में चार्ज डिवाइड हो जाता है, है ना? क्लियर है ये चीज़? समझो और कॉपी में नोट करो, वरना समझ नहीं पाओगे। अभी मैं मैं न्यूमेरिकल नहीं कर रहा हूँ, अभी इसको मतलब एनालिसिस कर रहा हूँ इस सर्किट को कि क्या क्या कर सकता हूँ मैं, कौन कौन सा इन्फॉर्मेशन मेरे पास हो सकता है। ये तो सी था, ये ट्वाइस सी था, ये थ्राइस सी था, ये फोर सी था। तो मैंने क्या कहा कि चार्ज जहाँ पे डिवाइड हो गया वो वाला ब्रांचेस पैरेलल होगा। हमने सीखा हुआ है कि चार्ज डिवाइड होता है, डिफरेंट होता है, कहाँ पे? पैरेलल में। तो इसका मतलब इसका पोटेंशियल और इन तीनों का पोटेंशियल सेम होगा। कितना होगा? वी होगा। कितना होगा पोटेंशियल? We होगा। ठीक है, इसका पोटेंशियल देखो इसके साथ जुड़ा है और इन तीनों का पोटेंशियल यहाँ यहाँ से लेके इसके साथ जुड़ा है, तो इन तीनों का पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल कितना होगा? वी होगा। क्लियर है? और कुछ पता चल रहा है? यस, पता चल रहा है। कैसे? जैसे कि मैंने कहा यहाँ पे Q2 charge जा रहा है तो इसमें भी Q2 जा रहा है, तो इसमें भी Q2 जा रहा है। इसका मतलब मान लो मैं यहाँ पे एक पॉइंट दे रहा हूँ, इसको रब कर देते हैं, इसको ऐसे करके रब कर दो। मान लो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट दिया ए, यहाँ पे एक पॉइंट लिया बी, यहाँ पे एक पॉइंट लिया सी, यहाँ पे एक पॉइंट लिया डी। अब तुम कहोगे सी सी, यहाँ पे कुछ और नाम दे देते हैं, है ना, ए बी और ये ई एफ। बात को समझो, ए बी पॉइंट का जो पोटेंशियल होगा क्या वो वी होगा? नहीं होगा। पूरा इस इस सिस्टम का अगर इक्विवेलेंट, इन तीनों का अगर इक्विवेलेंट Capacitance निकालोगे, दिस दिस दिस, इन तीनों का तुम इक्विवेलेंट Capacitance अगर निकालोगे, जो आंसर होगा उस कैपेसिटर का पोटेंशियल भी होगा, बट इस कैपेसिटर का पोटेंशियल कुछ और होगा। Let us consider V one, इसका potential B C B E का पोटेंशियल कुछ और होगा। वैसे भी पता है सेम चार्ज जा रहा है तो पोटेंशियल डिफरेंस होना है, सीरीज है इसमें, और इन इस इन पॉइंट्स में पोटेंशियल कुछ अलग होगा, we three होगा। ठीक है, मतलब इसका पोटेंशियल भी नहीं है, इसका पोटेंशियल भी भी नहीं है, और इसका अक्रॉस इसका पोटेंशियल भी भी नहीं है। हाँ, बट इन तीनों का अगर तुमने क्या निकाला, इक्विवेलेंट Capacitance निकाला, जो भी आंसर होगा इक्विवेलेंट Capacitance का, उसका पोटेंशियल क्या है, वी है। क्लियर है ये वाला चीज, समझ रहे हो? ठीक है, बट इसका पोटेंशियल क्या है, वी है। इस वाले फोर सी वाले जो कैपेसिटर यहाँ पे है इसका पोटेंशियल वी है। ठीक है, तो ये वाला सर्किट डायग्राम तुम फिर से ड्रॉ कर लो। मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखता हूँ, what is the, लिख लो question, what is the ratio of charges flowing through 2C and 4C कैपेसिटर। तो टू सी, अब मैं फिर एक बार रब करता हूँ, तुम कहोगे कितनी बार रब कर रहे हो सर, समझाने के लिए बार बार कर रहा हूँ और क्या। तो अब तुम ये क्वेश्चन लिख लो और समझ जाओगे कि क्या पूछ रहा है। तुमसे क्वेश्चन पूछा गया, ये सी है, ये ट्वाइस सी है, ये थ्राइस सी है और ये फोर सी है, ठीक है, और ये भी है, ये गिवन था, ये सारा चीज़ तुम्हारे पास गिवन था, कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू गिवन नहीं है तुम्हारे पास, सारा ऐसे सिंबॉलिकली गिवन है, ठीक है। अब इस सिस्टम में क्या रहा है कि इससे जो चार्ज जाएगा और इससे जो चार्ज जाएगा, इन दोनों का रेशियो कितना है, what is the ratio of the charges flowing through two C और फोर सी कैपेसिटर, ठीक है। इस Capacitance वाला कैपेसिटर से जो भी चार्ज जाएगा और इस Capacitance वाला कैपेसिटर से जो भी चार्ज जाएगा, उन दोनों का रेशियो कितना है, ठीक है। तो कैसे करना है, तो सिंपल है, देखो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है Q equal to C V होता है। मान लेते हैं कि यहाँ से चार्ज गया है Q1 और यहाँ से गया है Q2, ठीक है। तो तुमसे क्वेश्चन पूछा है Q2 divided by Q1, यही तो पूछा है, है ना। हमें तो पता नहीं कितना चार्ज है, बट let us consider कि यहाँ से Q1 गया तो यहाँ से Q2 गया, तो हमसे पूछ रहा है, देखो अब तुम कहोगे सर यहाँ से Q2 गया तो आप, आपको तो यहाँ से पूछ रहा था, टू सी से पूछ रहा है, तो मैंने पहले ही क्लियर कर दिया कि इससे जितना चार्ज आएगा इससे भी उतना ही चार्ज आएगा और इससे भी उतना ही चार्ज आएगा। अगर मेरे से पूछता कि what is the ratio of the charge flowing through C, ये वाला एंड ये वाला, तब भी सेम ही होता। यहाँ पे अगर थ्राइस सी होता तब भी सेम ही होता। क्यों? क्योंकि ये वाला चार्ज इससे भी जाएगा सेम, इससे भी जाएगा Q2, इससे भी जाएगा Q2, ठीक है। फिलहाल हमारे पास जो क्वेश्चन है उसमें ऐसे दिया हुआ है, ठीक है। C से भी सेम होगा और थ्री से भी, थ्री सी से भी सेम ही होगा। ये चीज़ क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अभी अभी जो पॉइंट्स बता रहा हूँ ना मैं, वो सब नोट डाउन करना है तुम्हें, वरना आगे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाओगी। ये सारा चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो तो Q1 को देखो, इसके लिए अगर इस जगह पे अगर मैं Q equal to C भी लिखता हूँ ना, इस जगह पे नाम दे देता हूँ ताकि तुम्हें समझने में आसानी हो। ये भी इस पॉइंट पे अगर मैं Q equal to C V standard, ये मैंने क्या लिखा, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है, ये लिखा, ठीक है। अगर इस जगह पे ये इक्वेशन अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, Q1 equal to C, C इस जगह पे कितना है फोर सी, और इस जगह का पोटेंशियल कितना है, पहले ही बता दिया ये वाला पोटेंशियल होगा तो ये V है। तो देखो Q1 का वैल्यू हमें डायरेक्ट मिल गया फोर सी इंटू we, है ना। चलो तो अब मुझे क्या निकालना है, Q2 निकालना। अगर Q2 निकाल लिया तो मैं कर दूंगा डिवाइड। तो Q2 निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे पता है कि देखो इस जगह का पोटेंशियल भी V है और इन तीनों का कंबाइन, माने मतलब इस जगह का पोटेंशियल, यहाँ का पोटेंशियल भी है और ये जगह तो वही है, इन तीनों का भी है, है ना, पैरेलल है ना इन दोनों से, ये तीनों इसके साथ पैरेलल है, ये तीनों इसके साथ पैरेलल है, तो इन तीनों का पहले तुम्हें इक्विवेलेंट Capacitance निकालना पड़ेगा।
इस तीनों का जो भी इक्विवेलेंट Capacitance होगा, ये सीरीज वाला जो है, इन तीनों का जो भी इक्विवेलेंट Capacitance होगा उसका पोटेंशियल भी तो भी होगा। तो पहले हम क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले हमें पहले ये वाला चीज़ पता करना है, किसके लिए, ये Q2 वाला केस के लिए, है ना। Q2 वाला केस के लिए इक्विवेलेंट Capacitance पता करना है। पता करने से क्या होगा, तब इक्विवेलेंट Capacitance का जो पोटेंशियल होगा वो V हो जाएगा, ठीक है। मान लो इन तीनों को तुमने सॉल्व किया और मिला तुम्हें, मान लो कुछ, कुछ सी, समथिंग सी मिला, मान लो सिक्स सी मिला, मान लो कंसीडर करो, मैं तो निकालूँगा। इसका मतलब क्या हो गया कि सिक्स सी के साथ ये जो फोर सी है वो पैरेलल है और वो किस, और ये पोटेंशियल है, है ना। ये क्या था, ये क्या था, ये इन तीनों का कॉम्बिनेशन का आंसर है, है ना। इसके साथ क्या पैरेलल था, फोर सी। तो मुझे ये तो निकालना है ना, जो मैंने ऐसे let us consider कि सिक्स सी है, ये सिक्स सी होता है कि नहीं होता है वो देख ले। चलो, तो इक्विवेलेंट Capacitance मैं ऐसे लिखता हूं, equivalent capacitance of C comma twice C and thrice C, इसको ऐसे लिख दें, सी इक्विवेलेंट लिख देता हूँ, वन बाई, ये सीरीज में होगा ना तो वन बाई ओके होगा, ये तुम्हें पता है, तो one by C plus one by twice C plus one by thrice C, है ना। तो रब कर दो, चलो तुम कर सकते हो तो जल्दी जल्दी कर लो पॉज करके। इसको भी रब कर दूं। क्वेश्चन हमें पता है Q two by Q one निकालना है, Q two by Q one निकालना है, क्यू वन हमारे पास है, बस क्यू टू निकाल रहा हूं अभी, है ना। तो ये वन बाई सी इक्विवेलेंट लिख दिया मैंने। यहाँ पे तुम्हारे पास क्या हो गया, ये हो गया तुम्हारे पास सिक्स सी एलसीएम हो गया, है ना। सी है, ये सिक्स होगा, प्लस टू है, थ्री होगा, थ्री है तो टू होगा, ये हो गया सिक्स सी और ये तुम्हारे पास हो गया इलेवन। तो तुम्हारे पास वन बाई सी इक्विवेलेंट, तो सी इक्विवेलेंट कितना हो रहा है, C equivalent equal to six C by eleven हो गया। इन तीनों का कॉम्बिनेशन का जो इक्विवेलेंट मिला वो इतना है, इन तीनों का कॉम्बिनेशन का जो पोटेंशियल है वो भी है, और इन तीनों में ही चार्ज कितना जा रहा है, क्यू टू। तो अब मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख लिया तुमने, अब मैं फिर से स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखता हूँ Q equal to C V. फिर से मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख रहा हूँ Q equal to C V, किसके, कौन सी ब्रांच में, यहाँ पे, ये तीनों जहाँ पे, इस पॉइंट पे, ठीक है। तो यहाँ पे Q का वैल्यू क्या लिखूंगा, Q2, C का वैल्यू कितना लिखना है, C equivalent मतलब सिक्स सी बाई इलेवन लिख दो, सिक्स सी, ये स्टैंडर्ड वाला C है, Q equal to C V, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखा मैंने यहाँ पे भी बताया था, ठीक है ना। बाद में वो मत बोलना सर C का वैल्यू आपने सिक्स सी कैसे लिख लिया, और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो C equivalent लिख रहा हूँ। वैसे ये स्टैंडर्ड लिखा, Q equal to C V हमारे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है। इस C का वैल्यू क्या होगा, C equivalent होगा, और C equivalent कितना है, six C divided by eleven, तो six C divided by eleven, और V यहाँ पे भी V ही है। तो अब हमारे पास Q2 का वैल्यू भी आ गया, अब तो कुछ है ही नहीं प्रॉब्लम, कर दो, ठीक है। तो चलो रब करता हूं मैं, देयरफॉर क्या था मेरे पास? Q2 divided by Q1 निकालना था। तो Q2 कितना हो गया? Six C V divide by eleven है ना? और Q1 क्या था? Four C V into दो फोर सी वी ठीक है? तो वी भी ये डायग्राम में रब कर देता हूँ, तुमने डायग्राम ड्रॉ कर लिया होगा। तो इसको मैंने रब कर दिया, देखो। तो V भी कैंसिल सी सी भी कैंसिल यहाँ से देखो ये टू और ये थ्री तो अल्टीमेटली तुम्हारे पास हो रहा है थ्री बाई ट्वेंटी टू तो देयरफॉर ऐसे लिख दो Q two is to Q one equal to three is to twenty two ठीक है? हो गया? देखो, इससे जो इंफॉर्मेशन मैंने दिया ना, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले जो इंफॉर्मेशन मैंने दिया, वो इंपॉर्टेंट है बार बार कह रहा हूँ। कि सर्किट डायग्राम को देख के तुम्हें पहले से पता करना है कि कौन कौन सी जगह पे पोटेंशियल डिफरेंस हो हो सकता है कौन कौन सी जगह पे पोटेंशियल सेम हो सकता है कौन कौन सी कैपेसिटर से सेम चार्ज जा रहा है कौन कौन सी कैपेसिटर से सेम चार्ज नहीं जाएगा। अगर नहीं जाएगा तो वो दोनों ब्रांच पैरेलल हो जाएगा, अगर पोटेंशियल सेम हो रहा है तो भी पैरेलल हो रहा है। अगर चार्ज डिफरेंट जा रहा है तो ऑब्वियसली पोटेंशियल सेम होना है, चार्ज स्प्लिट हो गया ना, चार्ज डिफरेंट जा रहा है तो पोटेंशियल सेम होगा, पोटेंशियल सेम होगा, ठीक है। तो I hope कि ये वाला प्रॉब्लम तुम समझ चुके हो। इस प्रॉब्लम के साथ साथ जो मैंने एक्सप्लेन किया है वो इंपॉर्टेंट है, बार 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 कह रहा हूँ, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट और एक प्रॉब्लम लेते हैं, नेक्स्ट एक प्रॉब्लम लेते हैं। चलो ये तुम्हारे एग्जाम्पल से ले रहा हूँ, ये तुम्हारे एग्जाम्पल बुक में मिल जाएगा, देख लो आराम से देख लो। कुछ इसी तरीका है, कुछ इसी तरीके का है, ये किताब में मिल जाएगा। सॉल्व एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर कितना है देख लेना, मुझे पता एग्जैक्टली तो नहीं है, 2.9 देख लो, देख लो तुम खोल के देख लो, ठीक है। ये वाला सर्किट में मिल जाएगा। इसमें जो क्वेश्चन पूछ रहा है, पहली बात तो तुम मुझे बताओ इसमें क्या क्वेश्चन पूछेगा, किताब को छोड़ दो, तुम मुझे बताओ कि सर ये अगर आप मुझे ये अगर सर्किट देते हो ना तो मैं आपको ये ये वैल्यू निकाल के दे सकता हूँ, बताओ। बंद कर दो किताब को, खुद से बताओ कि इस सर्किट से तुम क्या क्या इंफॉर्मेशन तुम मतलब तुम्हें मिलता है, क्या क्या इंफॉर्मेशन। पिछले वाला सर्किट के जैसा ही था, ये सी, ये सी, सी, ये ट्वाइस सी, ये थ्राइस सी, ये फोर सी, ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम था। यहाँ पे वी था तो यहाँ पे 500 वोल्ट है, सेम ही प्रॉब्लम है एग्जैक्टली। जो पिछले वाले वीडियो में बताया था क्या क्या कर सकते हो, वही यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू दिया हुआ है, तो तुम डायरेक्ट क्या क्या निकाल सकते हो। मान लो कि ये वाला कॉम्बिनेशन है तो इससे तुम सी इक्विवेलेंट निकाल सकते हो। सी इक्विवेलेंट मतलब किसका? इन तीनों का? नो, पूरा सर्किट का। पूरा सर्किट का सी इक्विवेलेंट तुम्हें कैसे निकालना है? पहले इन तीनों का तुम क्या निकालोगे? इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालोगे। जो भी आंसर होगा इसके साथ ये क्या होगा? पैरेलल होगा। पैरेलल में डायरेक्ट टेन ऐड हो जाएगा, ठीक है। कैसे पता चला ये दोनों पैरेलल है? ये तो बता दिया मैंने कि यहाँ से एक चार्ज भेजो ना, तो यहाँ पे Q1 जाएगा तो यहाँ पे Q2 जाएगा, फिर ये वाला Q2 इससे भी जाएगा, इससे भी जाएगा, है ना। तो क्या समझ रहे हो तुम? इससे तुम्हें ये पता चल रहा है कि इन ये तीनों तो सीरीज में है, क्योंकि सीरीज में सेम चार्ज आता है, और ये चार्ज डिफरेंट हो गया, मतलब इसका पोटेंशियल फाइव हंड्रेड वोल्ट है, और इन तीनों को मिला के जो भी Capacitance आंसर होगा इक्विवेलेंट Capacitance, उसका पोटेंशियल भी 500 वोल्ट है। तो पहली बात तुम क्या निकाल सकते हो? तुम इस पूरा सर्किट का Capacitance निकाल सकते हो। चलो एक क्वेश्चन हो गया। मान लो मुझे बुक का क्वेश्चन पता नहीं, ठीक है, खुद से मतलब ढूँढने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या क्या मैं निकाल सकता हूं इसको ऐसे वाले डायग्राम से। तो एक क्वेश्चन मैंने क्या बताया कि क्या निकाल सकता हूं, पूरा जो सर्किट है उसका इक्विवेलेंट Capacitance मैं निकाल सकता हूं। अब देखो, अब तुमने ये निकाल लिया ना, अब तुम्हारे पास पूरा सर्किट का जो पोटेंशियल है वो भी गिवन है, 500 वोल्ट है। तो पूरा सर्किट का Capacitance पता है, पूरा सर्किट का पोटेंशियल पता है, तो पूरा सर्किट का चार्ज Q equal to C भी होगा, मतलब ये भी निकाल सकता हूं, है ना। क्लियर है? पूरा सर्किट का तुम्हारे पास क्या है, पोटेंशियल है। अभी अभी तुमने पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance निकाला। पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance कैसे निकालोगे? पहले तुम इन तीनों का इक्विवेलेंट निकालोगे, जो भी आंसर होगा इसके साथ ये वाला टेन पैरेलल होगा तो डायरेक्ट ऐड हो जाएगा। इसका जो भी है आंसर इसके साथ टेन ऐड करना है, है ना। तब क्या निकलेगा? पूरा सर्किट का सी इक्विवेलेंट निकलेगा, खत्म। अब तुम्हें क्या पता है पूरा सर्किट में पोटेंशियल कितना है, 500 वोल्ट मैंने लिखा। पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance कितना है निकाला तुमने अभी, तो तुम क्या निकाल सकते हो इससे? पहले तो ये वाला क्वेश्चन हो गया, दूसरा हो, हो गया कि पूरा सर्किट में भाई कितना चार्ज फ्लो कर रहा है, ठीक है। अब तुम कहोगे तो फिर तो सर Q1 और Q2 भी निकाला जा सकता है ऑब्वियसली। कैसे निकालोगे? यहाँ पे हम, यहाँ पे ए बी पिछले वाला प्रॉब्लम के जैसे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, Q standard question लिखेंगे, Q equal to C V, standard equation लिखते हैं। चलो, तो यहाँ पे चार्ज कितना है Q1, यहाँ का Capacitance कितना है 10 माइक्रो है, माइक्रो तो 10 to the power minus six लिख देते हैं, वोल्ट 500 है ना। क्लियर है? ठीक से लिखूं? चलो ठीक से लिखता हूं, क्या है 500।
ठीक है, तो हुआ क्या, वन टू थ्री है ना, फाइव हो जाएगा, five into ten to the power minus three, तो इतना कूलम हो गया। माइक्रो मिली कुछ नहीं लिखना है, फाइव मिली कूलम लिख सकते हो, वैसे मैं five into ten to the minus three लिख रहा हूँ, ठीक है। अब तुम मुझे बताओ कि मैंने जो प्रोसीड्योर बताया उससे तुमने क्यों निकाल लिया, है ना। पहले वाला क्वेश्चन कैसे, ये कैसे करना है मैंने बता दिया। अभी हम बुक का प्रॉब्लम, बुक में जो क्वेश्चन है वो सॉल्व नहीं कर रहे हैं, हम इस सर्किट को खुद दिख-, देख रहे हैं और खुद से पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या क्या अननोन क्वांटिटीज हम बिना क्वेश्चन परे निकाल सकते हैं। वो तो क्वेश्चन में एग्जाम में जो पूछेगा वो हम निकालेंगे, बट हमें अभी क्या पता चल रहा है, मैंने कहा हमें ये पता चल रहा है कि ये निकाल सकते हैं, हम ये भी निकाल सकते हैं। अभी अभी दिखाया कि Q1 कैसे निकालना है। अब तुम एक बात कहो मुझे कि Q तुम्हें पता है Q1 plus Q2, तो Q तुमने निकाल लिया भाई, ये देखो यहां से निकाल लिया तुमने, Q1 भी तुमने निकाल लिया, तो Q2 के लिए अलग से तुम्हें कोई फॉर्मूला अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट माइनस कर दो ना, Q2 equal to Q minus Q1, ठीक है, क्लियर है, इजी है, बहुत इजी है प्रॉब्लम। चलो समझ गए हो ना। तो अब बुक में जो है वो मैं बता रहा हूं, बुक में है कि यहां से कितना चार्ज जा रहा है और यहां से कितना चार्ज आ रहा है वो तुम्हें निकालना है। तो एक मैंने कर दिया five into ten to the power minus three, ठीक है, तो तुम्हें Q2 निकालना है, तुम Q2 खुद से निकाल दोगे, अब तो कर ही लोगे यार। कैसे करोगे, कैपिटल Q भी निकाल लेना, कैपिटल Q निकाल लोगे तो डायरेक्ट यहां से निकल जाएगा, ठीक है। अब अगर तुम मेरे से क्वेश्चन पूछते हो ना, सर अगर मुझे Q1 और Q2 सिर्फ निकालना है, अगर तुम मेरे से ऐसे पूछते हो सर मुझे Q1 और Q2 सिर्फ निकालना है, तो अगर मैं Q1 ऐसे निकालता हूं तो मैं अगर Q capital Q मतलब charge flowing through the whole circuit अगर मैं ना निकालूं, क्या मैं Q2 नहीं निकाल सकता? फिर से अगर तुम्हें क्वेश्चन में ये पूछा इस डायग्राम को देख के कि भाई Q1 और Q2 निकालो, ठीक है, क्वेश्चन में ये पूछा कि Q1 और Q2 निकालो, तो तुम कह रहे हो कि इससे तो पता चल रहा है कि ये निकल गया, इस जगह पे मैंने Q equal to C V apply की, फिर ये निकल गया, खत्म। अब Q2 निकालना है मुझे, but I am not interested to determine the total charge flowing through the entire circuit, वो मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं। तो अब अगर तुम मेरे से पूछते हो कि सर अब बताओ आप Q2 कैसे निकालें, तो सिंपल है, इन तीनों का इक्विवेलेंट निकालो, इन तीनों का इक्विवेलेंट निकालो, तो इन तीनों का कुछ इक्विवेलेंट होगा। वैसे मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ क्या होगा, one by ten plus one by ten plus one by ten, micro है साथ में, बाद में लिख देंगे, तो थ्री बाई टेन हो जाएगा, मतलब सी इक्विवेलेंट हो जाएगा टेन बाई थ्री, ठीक है। इसको रब कर देते हैं, इसको रब कर देते हैं, ये सारा चीज रब कर देते हैं।
मतलब मैं कैपिटल क्यू जो है charge flowing through the entire circuit में निकालना नहीं चाहता, मैं डायरेक्ट Q2 को निकालना चाहता हूं, तो कर सकते हो। ये भी एक तरीका है। कैसे? सी इक्विवेलेंट जो है इन तीनों के लिए निकालो, तो वन बाई सी इक्विवेलेंट पूरा सर्किट के लिए नहीं निकाल रहे हो, इन तीनों के लिए निकाल रहे हो। फिर से इन तीनों का इक्विवेलेंट Capacitance निकाल रहे हो, इसलिए कि इन तीनों का जो भी आंसर होगा उसका पोटेंशियल भी 500 होगा। तो क्या होगा, one by ten plus one by ten plus one by ten, तो ये थ्री बाई टेन हो गया। चलो लिखो यहाँ पर टेन, तो ये one by C equivalent, C equivalent हो गया टेन बाई थ्री, ये कितना होगा, थ्री पॉइंट थ्री थ्री होगा ना। टेन बाई थ्री रखते हैं हम, माइक्रोफेराड ऐसे ही रख देते हैं, क्या है। अब देखो, अब हम Q equal to C भी अप्लाई कर रहे हैं, कहाँ पे, इस पॉइंट पे, मतलब इसके लिए, इसके लिए, ये वाला पॉइंट के लिए, ये वाला पॉइंट में ये भी आता है जिसका पोटेंशियल 500 है, ये वाला पॉइंट के लिए ये तीनों भी आता है जिसका पोटेंशियल 500 है। तो ये तो तुम्हें निकालना है, ये तो Q2 लिखा मैंने, Q2 है। तो देखो अब तो तुम्हें charge flowing through the entire circuit नहीं चाहिए, है ना। इसका वैल्यू कितना है, ten by three into ten to the power लिख दो माइनस सिक्स इंटू यहाँ पे पोटेंशियल कितना है 500। चलो मैंने तो कर ही दिया अब प्रॉब्लम को, है ना। बट मेरा इंटेंशन ये नहीं था कि कैसे सॉल्व करना है, मेरा इंटेंशन ये था कि तुम देखो कैपिटल क्यू अगर नहीं निकालते हो पहले, अगर तुमने पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance नहीं निकाला तो तुम कैपिटल क्यू नहीं निकाल पाओगे वैसे। तो मतलब तुम चाहते हो कि मैं पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance ना निकाल के, मतलब कैपिटल क्यू ना निकाल के individually Q one Q two निकाल सकता हूं इस केस में, तो निकाल सकते हो ऐसे, ठीक है। और उस प्रोसीड्योर, वो वाला प्रोसीड्योर भी मैंने बता दिया कि पहले तुम पूरा सर्किट का क्या निकालो, इक्विवेलेंट Capacitance, फिर पूरा सर्किट का पोटेंशियल गिवन है, फिर पूरा सर्किट का कैपिटल क्यू मतलब charge flowing through the entire circuit वो निकाल दो, खत्म। फिर तुम यहाँ पे Q1 के लिए Q equal to C V apply करो, इस जगह पे, इस जगह का पोटेंशियल 500, इस जगह का Capacitance 10 माइक्रोफैराड और चार्ज है Q1, Q1 निकल जाएगा। फिर तुम्हें Q2 निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि तुमने टोटल चार्ज निकाल दिया, Q1 निकाल दिया, तो Q, capital Q minus Q one कर दो, Q2 निकल जाएगा। फिर भी अच्छी तरीके से करना, होमवर्क है। और ये वाला वैल्यू मुझे बताना कितना होगा, वैसे मैंने कर ही दिया है ना, फैसिलिटी ज़्यादा है तुम्हारा। चलो तो ये हमारा बुक का प्रॉब्लम था, ठीक है। तो बुक से याद आया और एक प्रॉब्लम है तुम्हारे पास, करते हैं। चलो एक प्रॉब्लम ऐसा था कि एक कैपेसिटर है, अ, शायद 900 पिकोफैराड वाला, ऐसे एक प्रॉब्लम मिल जाएगा तुम्हें, देख लेना। कह रहा है कि 900 पिकोफैराड का एक कैपेसिटर है जिसको तुमने ना 100 वोल्ट बैटरी के साथ लगा दिया। तो 900 पिकोफेराड का क्या है? एक कैपेसिटर है जिसका Capacitance है 900 पिकोफेराड। उसको क्या किया तुमने? 100 वोल्ट बैटरी के साथ लगा दिया। ये सॉल्व एग्जाम्पल का प्रॉब्लम है, ढूंढ के निकाल लो, इसके आगे पीछे ही होगा, पिछले वाले प्रॉब्लम के आगे पीछे होगा। तो इसको तुमने क्या किया? 100 वोल्ट की बैटरी के साथ लगा दिया। अब पूछ रहा है कि एनर्जी कितना स्टोर होगा, तो क्या होगा? तुम्हें पता है कि एनर्जी स्टोर्ड कितना होता है, हाफ सी वी स्क्वायर। तो हाफ इंटू सी कितना है, 900 into ten to the power minus twelve, pico है ना, तो ten to the power minus twelve होगा इंटू we square, मतलब ये क्या हो गया, 100 स्क्वायर हो गया। अब तो तुम खुद से करोगे, ठीक है, खुद से कर लेना, करके मुझे बताओ कितना आंसर है, ठीक है। ये दो पार्ट में क्वेश्चन है, ये तो इजी है, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, ये तुम निकालोगे, जो भी एनर्जी होगा, एनर्जी का यूनिट तो जूल होगा, है ना, जो भी एनर्जी होगा यहाँ पे जूल यूनिट होगा। बट सेकंड पार्ट जो है वो इंपॉर्टेंट है, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, तुम्हें, तुम किताब में देख रहे हो, शायद मिल जाएगा तुम्हें, देख लो। पहले वाला क्वेश्चन ये है, ये तो डायरेक्ट हो गया। नेक्स्ट जो बताया ना वो समझो, कह रहा है कि अब ना तुमने ये जो पहले वाला कैपेसिटर था, ये जो पहले वाला डायग्राम ड्रॉ करते हैं तब जाके बारीकी से समझ में आएगा। इसका मान लो C1 जो है 900 पिकोफैराड है, स्मॉल पी है ना। इसको तुमने कनेक्ट किया था किससे, एक बैटरी से, कितना वोल्ट का, 100 वोल्ट का। इसका एनर्जी कितना हुआ दिखा दिया मैंने, हाफ सी वी स्क्वायर होगा आंसर, खत्म, जूल होगा यूनिट। अब कह रहा है कि इसको तुमने डिस्कनेक्ट किया, चलो कर दिया। फिर क्या करना है, कह रहा है कि फिर तुमने एक और कैपेसिटर के साथ कनेक्ट किया इसको, और पता है इस कैपेसिटर का Capacitance कितना है, सेम है 900 पिकोफैराड, ठीक है। तो इसका पोटेंशियल कितना था, इसको तो तुमने चार्ज कर दिया 100 वोल्ट से, तो इसका पोटेंशियल 100 वोल्ट था, बट इसका, इसको तो अभी अभी कनेक्ट किया तो पोटेंशियल डिफरेंस हो गया ना। पोटेंशियल अगर डिफरेंस हो गया, क्वेश्चन सुन लो पहले, पहले क्वेश्चन सुन लो। कह रहा है कि अब इस सिचुएशन में तुमने ब-, मतलब जो पोटेंशियल था पहले 100 वोल्ट का, इसको हटा दिया, हटा के फिर एक कैपेसिटर लाया जो कि 900 पिकोफैराड का ही है, उसके साथ ये वाला जोड़ दिया, डायरेक्टली ऐड कर दिया। तो कह रहा है कि इस सिस्टम का अब एनर्जी बताओ, अब इसका एनर्जी कितना है। पहले तो एनर्जी कितना होगा, हाफ सी वी स्क्वायर से तुमने निकाल लिया था, अब इस सिस्टम का एनर्जी कितना होगा, तो इस सिस्टम का एनर्जी कितना होगा, देखो इस सिस्टम का एनर्जी फॉर्मूला तो हाफ सी वी स्क्वायर ऐसे ही लिखेंगे हम, है ना। एनर्जी का फॉर्मूला तो हाफ़ सी we square लिखना है हमें, ठीक है। बट बट यहाँ पे कितना कैपेसिटर्स है, तो दो कैपेसिटर्स है, तो क्या होगा, हाफ़ सी we square इसके लिए मान लो C one V one square plus half C two V two, इसका भी एनर्जी होगा, इसका एनर्जी कितना होगा, हाफ़ सी we square, इसका भी एनर्जी कितना होगा, हाफ़ सी we square, खत्म। कह रहा है कि ऐसे जोड़ दोगे तो कितना एनर्जी होगा, तो भाई हमें तो पता है इसका, इस एक कैपेसिटर के लिए एनर्जी कितना होता है, हाफ़ सी we square, इसके लिए भी कितना होगा, हाफ़ सी we square. तो ये मैंने फॉर्मूला लिखा, जैसे क्वेश्चन पूछा वैसे अकॉर्डिंगली लिख दिया। अब प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है, तुम कहोगे सर हाफ तो पता ही है क्या होता है, सी वन पता है, सी टू, सी टू भी सी वन है, सी टू का वैल्यू और सी वन का वैल्यू तो सेम है, सी टू भी सी वन है, ये भी पता है ये भी पता है। चलो मैं सी टू लिखता हूँ, फिर भी डिफरेंशिएट कर पाओगे ना, अलग अलग, ये अलग ये अलग, बट वैल्यू सेम है, सी टू का वैल्यू भी सी वन ही है। इंटेंशनली लिख रहा हूँ सी टू ताकि तुम्हें पता चले ये इसके लिए लिखा और इसके लिए ये लिखा, ठीक है। अब सुनो, अब तुम कहोगे सर तो फिर तो we one और we to हमें पता नहीं, पता है, यहाँ पे पहले हंड्रेड वोल्ट का था और इसको तुमने डायरेक्ट लगा दिया इसके साथ, तो पोटेंशियल तो जो होगा चार्ज फ्लो कर जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस होने की वजह से इससे चार्ज यहाँ तक फ्लो हो जाएगा। कब तक चार्ज फ्लो होता है, जब तक ना इन दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा, है ना, इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम हो जाएगा। एक चीज अब मतलब यहाँ पे ये क्वेश्चन पे मतलब बुक में ये वाला चीज नहीं बताया, आप जो मैं बताने जा रहा हूँ ये वाला चीज बुक में नहीं बताया, तो इसको नोट करके रखना। यहाँ पे जो सी का वैल्यू है, यहाँ पे भी सी का वैल्यू सेम है। वैसे हमें पता होता है कोई भी सिस्टम हो अगर जियोमेट्रिकल शेप साइज सेम होता है तो उनका चार्ज भी सेम हो जाता है। मतलब यहाँ का जो Capacitance है, जो कैपेसिटर है जिसका वैल्यू है इतना, इसका भी इतना ही है। मतलब इस केस में ना इसका वैल्यू अगर Q है चार्ज, इसका वैल्यू भी Q ही होगा। समझ रहे हो? कब? जब पोटेंशियल इन दोनों का सिर्फ पोटेंशियल ही सेम नहीं होगा इस केस में, इस केस में चार्ज भी सेम हो जाएगा। वैसे मैंने पिछले वीडियो पे भी बताया था एक्सरसाइज 1.13 का रेफरेंस देके मैंने बताया था, यहाँ पे बताया था कि सेम शेप एंड साइज वाला मटेरियल बोला था। यहाँ पे थ्री स्फीयर का प्रॉब्लम था पहले चैप्टर में, थ्री मेटेलिक स्फीयर का कंडक्टर का प्रॉब्लम था जहां जिसका तीनों का रेडियस सेम था। तब मैंने बताया था कि जब तक ना चार्ज दोनों में सेम हो जाए तब तक चार्ज फ्लो होता रहेगा। तब हमने पोटेंशियल चैप्टर पढ़ा ही नहीं था और इन्होंने भी क्वेश्चन को ऐसे बनाया था कि सेम शेप एंड साइज रख दिया था इसका, ठीक है। बट मैंने इस जब इसको पढ़ाया था तब मैंने बताया कि चैप्टर टू में मैं कुछ बताऊंगा पोटेंशियल में। जब प्रीवियस वीडियो में, जब लेक्चर नंबर ट्वेंटी फिफ्थ में मैंने बताया एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए, तब मैंने बताया देखो इसका जियोमेट्रिकल शेप सेम नहीं है, मतलब इसमें चार्ज तब तक फ्लो होगा जब तक ना दोनों का पोटेंशियल सेम ना हो जाए।
ना कि दोनों का चार्ज सेम हो जाए। दोनों का चार्ज सेम वाला कहानी में क्या होना चाहिए? सेम मटेरियल होना चाहिए, सेम साइज शेप होना चाहिए, ज्योमेट्रिकल शेप जो है वो सेम होना चाहिए। इसमें तो सेम होगा। इस कैपेसिटर का Capacitance 900 है, इसका भी 900 है, तो इसमें तो पोटेंशियल 50 होगा, साथ साथ चार्ज भी दोनों में इक्वली डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, तो चलो, वैसे हमें यहाँ पे चार्ज नहीं चाहिए, हमें पोटेंशियल से हो जाएगा ये वाला, ये वाला प्रॉब्लम। तो हाफ यहाँ पे क्या लिखोगे, 900 pico into ten to power minus twelve लिखोगे, इसके जगह पे 50 लिखोगे, स्क्वायर लिखोगे, और ये भी सेम लिखोगे, है ना। तो ये खुद से तुम कर लोगे। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कितना होगा, ठीक है। एनर्जी है जूल होगा, पहले वाला भी समथिंग जूल होगा, कैसे करना है बता दिया। देखो मैं ज़्यादातर प्रॉब्लम ना मैं खुद से सॉल्व नहीं करता, मैं सॉल्व इसलिए नहीं करता, मैं इसको एक्सप्लेन करके देता हूँ कि तुम्हें कैसे सॉल्व करना है, what is the approach, वो इंपॉर्टेंट है। और सॉल्व करने के लिए देखो इस प्रॉब्लम को मैं डायरेक्ट सॉल्व कर सकता था, वैल्यू वैल्यू निकल जाएगा, बुक में भी आंसर है, तुम बुक से भी देख सकते हो, बट ये सब नहीं लिखा हुआ है कि इसमें सेम मटेरियल होगा, इसका कैपेसिटर सेम है तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी सेम होगा, सिर्फ पोटेंशियल का डिस्ट्रीब्यूशन सेम नहीं, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन भी सेम होगा। वो सब पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वो तुम लिख के रखो कहीं पे, ठीक है ना। एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैं इतना चीज़ बता रहा हूँ तो मतलब कोई पर्पस तो होगा, तुम्हें लिखना है ठीक से, ठीक है। वैसे तो कोई भी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर लेगा, इस प्रॉब्लम को देख के सॉल्व कर लेगा क्या है, और यही तरीका नहीं है, कोई दूसरा तरीके से भी तुम सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, क्यूबी से भी तुम सॉल्व कर सकते हो, बट मैंने डिफरेंट तरीका अपनाया, ऐसे करे जैसे कि तुम्हें पता है एनर्जी का एक्सप्रेशन, उससे मैंने समझाने की कोशिश की कि तुम्हें पता है इसके लिए एनर्जी का एक्सप्रेशन ये होगा और इसके लिए एनर्जी का एक्सप्रेशन ये होगा। फिर ये अलग बात है कि C one equal to C two, फिर ये भी अलग बात है कि V one equal to V two, है ना। चलो अब तो कर लोगे यार, कमेंट में जरूर बताया करो, कुछ बताते भी नहीं हो, करके चुपचाप बैठे रहते हो, मतलब सब आता है तुम्हें, है ना। अच्छी बात है, सब आता है तो अच्छी बात है। और एक प्रॉब्लम किया जाए, चलो एक क्वेश्चन ऐसे लेते हैं। आ, मान लो मेरे पास एक्सरसाइज 2.25, खुद से कर लोगे आप। चलो एक्सरसाइज पब्लिक डिमांड है भाई, एक्सरसाइज 2.25 होमवर्क था, बहुत ने शायद कर लिया होगा, जिसको समझ में नहीं आया उसके लिए। वैसे शुरू से शुरुआत करने से पहले बता देता हूँ, मैं तो सॉल्व करने वाला हूँ नहीं, कुछ टिप्स दूंगा, हिंट दूंगा, कुछ कॉन्सेप्ट बताऊंगा, है ना। चलो टू पॉइंट टू फाइव है तो कुछ ऐसा कहानी होगा इसका, कैसा, ऐसा, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ और ऐसा कुछ।
है ना? I hope कि मैंने सही लिखा। देखो एक्सरसाइज तुम तो देख ही रहे हो, तुम्हारे पास तो किताब ही है, मेरे पास तो किताब है नहीं। इसको करना है सॉल्व, ठीक है, इसको सॉल्व करना था। थोड़ा सा और ढंग से ड्रॉ करें इस डायग्राम को ताकि समझ में आए, ऐसे। ठीक, अब समझ में आएगा। अच्छा पॉजिटिव यहाँ पे है ना, तो फिर तो ऐसे, फिर कहोगे सर आपने आपके हिसाब से ड्रॉ कर दिया, पॉजिटिव इस साइड पे, किससे समझना है, इससे या इससे? तुम कहोगे सर प्रॉब्लम तो ये है, इससे समझाओ, इससे समझते हैं पहले, चलो। तो ये पॉजिटिव है, तो इस, इसका मतलब यहाँ से एक चार्ज आएगा, निकाल दिया मैंने एक चार्ज, पर जाते ही इसको दो डिफरेंट लाइनें मिल गया, मतलब यहाँ से Q1 और यहाँ से Q2। इसका मतलब इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम है। इस जगह का पोटेंशियल मतलब इन दोनों का इक्विवेलेंट लेके जो Capacitance होगा उसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम है। अब मैं पूछूँगा कि भाई इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम है, ठीक है, 300 वोल्ट होगा। तुम कहोगे सर अभी अभी तो दिखाया था आपने एक प्रॉब्लम करके, भी था वहां पे, आपने कहा था भी है, यहाँ पे भी कहा था भी है, इसका मतलब इसका पोटेंशियल भी 300 होगा और इसका पोटेंशियल भी 300 नहीं होगा, नहीं होगा, 300 नहीं होगा। देखते हैं, चलो। मैंने कहा कि यहाँ से एक चार्ज निकला Q, है ना, यहाँ तक गया, फिर यहाँ से मान लो Q1 गया और यहाँ पे Q2 गया, ठीक है, बट ये घूम के जब आया यहाँ पे Q होके ही आया, यहाँ पे कुछ पोटेंशियल डिफरेंस ड्रॉप हो गया ना, यहाँ पे कुछ पोटेंशियल ड्रॉप हो गया ना, समझ रहे हो ना बात को। ये चार्ज Q यहाँ से निकला, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, यहाँ से Q निकला, फिर यहाँ पे Q1 गया, यहाँ पे Q1 गया, Q1 जाके यहाँ पे आया Q1 और Q2, ये रहा Q2, ये रहा Q2, यहाँ से तो Q निकला, कैपिटल Q निकला, charge flowing through the entire circuit, ये Q2 निकला, Q2 गया, फिर Q2 यहाँ से आया, मतलब यहाँ से Q1 और Q2 गया, मतलब यहाँ से गया क्या है तो फिर Q ही गया, है ना। अब एक चीज समझो, ढंग से समझो कि सर्किट के इस जगह पे, इस जगह पे, इस ब्रांच पे, सर्किट पे इस ब्रांच पे कितना चार्ज फ्लो किया है, कितना? तुम कहोगे सर इस जगह पे मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ से Q1 गया और यहाँ से Q2 गया, मतलब ये जो आपने डब्बा एक बनाया हुआ है इतना जगह पे चार्ज गया है Q1 plus Q2, मतलब क्या होता है ये कैपिटल Q, ठीक ठीक है, यहाँ से लेके ये, ये वाला जगह तक कितना चार्ज गया, कैपिटल Q। फिर मतलब यहाँ पे जो भी आंसर होगा इक्विवेलेंट Capacitance का, मतलब ये दोनों सीरीज है, ये दोनों सीरीज है, इसका जो इक्विवेलेंट Capacitance होगा इसके साथ ये वाला कैपेसिटर का जो Capacitance है वो पैरेलल में है। फिर से ये दोनों सीरीज है, बारीकी से समझो, ये दोनों सीरीज है, इसका एक इक्विवेलेंट Capacitance होगा, जो भी आंसर होगा इसके साथ ये क्या है Q1 Q2 अलग अलग गया, पैरेलल होगा, तो टू सॉरी हंड्रेड को डायरेक्ट ऐड कर देना है, कर देना है किसके साथ, इसके इक्विवेलेंट के साथ, ठीक है। तो हमें क्या मिला, तो हमें इस ब्रांच तक, इस ब्रांच तक एक इक्विवेलेंट Capacitance मिला। कैसे निकाला, पहले इन दोनों को सीरीज का जो फॉर्मूला होता है इससे इन दोनों को इक्विवेलेंट Capacitance निकाला, फिर जो इन दोनों का आंसर हुआ इक्विवेलेंट उसके साथ इसको निकाला, फिर मैंने कहा कि इन तीनों को लेके मैंने एक इक्विवेलेंट Capacitance का आंसर मुझे मिल गया, ठीक है। अब इन तीनों को लेके जो तुम्हें आंसर मिला Capacitance का, इन तीनों को लेके जो तुम्हें आंसर मिला Capacitance का, उसमें चार्ज कितना फ्लो हो रहा है, तो तुम कहोगे सर अभी अभी तो आपने बताया था ना यहाँ पे चार्ज फ्लो हो रहा है क्यू, मतलब इन तीनों को लेके जो चार्ज फ्लो हो रहा है वो क्या है, Q one plus Q two, मतलब टोटल चार्ज। फिर से ये वाला जो कैपेसिटर है इससे कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, इससे कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, तुम कहोगे सर आपने तो बताया ये Q2 था ऐसे गया, ये Q1 था ऐसे गया, और यहाँ पे आके Q1 plus Q2 मतलब कैपिटल Q गया। समझो ठीक से, फिर से एक बार, इन तीनों में से कितना चार्ज गया, कैपिटल Q, और इसमें से कितना चार्ज गया, कैपिटल Q ही गया। मतलब क्या, मतलब मैं देख रहा हूं कि यहां पे जितना भी चार्ज गया और यहां पे जितना भी चार्ज गया ये दोनों सेम है, मतलब तुम कह रहे हो कि चार्ज फ्लोइंग जो है वो सेम है। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग सिर्फ होगा सीरीज कनेक्शन होगा, है ना। क्यों? क्योंकि सीरीज में तो चार्ज सेम होता है। मैंने पहले ही बताया था कि ये वाला जो प्रॉब्लम है ना इसमें सारा कॉन्सेप्ट है, वो वाला कॉन्सेप्ट कि सीरीज में क्या सेम होता है, पैरेलल में क्या सेम होता है। समझ में आ रहा है? फिर से चलो एक बार और, और अभी कर देते हैं।
मेरे पास एक कैपेसिटर है 100 पिकोफैराड की, यहाँ पे और दो कैपेसिटर्स हैं, ये 200 और ये भी 200 पिकोफैराड की, ठीक है। मैं फिर ड्रॉ नहीं करता, चलो। पहली बात, ये दोनों सीरीज में है, और अगर मेरे पास ऐसे बैटरी होता, बैटरी को ऐसे लगा दूं ऐसे, ठीक है, 300 वोल्ट, अगर मेरे पास ऐसे बैटरी होता कनेक्टेड तो मैं कहता कि देखो ये पॉजिटिव डायरेक्ट इसमें कनेक्टेड है, पॉजिटिव नेगेटिव इससे भी, इसके साथ भी कनेक्टेड है, तो मतलब इसका पोटेंशियल 300 वोल्ट और इसका पोटेंशियल भी 300 वोल्ट है। बट ऐसा नहीं है, यहाँ पे कैपेसिटर एक्स्ट्रा है जो कि 100 वोल्ट का, सॉरी पिकोफैराड का है। इसका मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल जो कि सेम है, क्यों सेम है? क्योंकि कैपिटल क्यू यहाँ पे स्प्लिट हो रहा है, Q1 Q2 हो रहा है, है ना, इसलिए इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम है। क्यों सेम है? चार्ज डिफरेंट हो रहा है। क्या वो 300 है? नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि ये नेगेटिव से ये जुड़ा है, इस नेगेटिव से इसका डायरेक्ट नहीं जुड़ा है। क्लियर है ना, ये चीज क्लियर है। मतलब इसका पोटेंशियल कुछ और होगा जो कि 300 नहीं होगा, और इसका पोटेंशियल भी 300 नहीं होगा, इसका पोटेंशियल भी 300 नहीं होने वाला। ठीक है, बात को समझ चुके हो ना। अगर तुम कहते हो सर यहाँ पे जो पोटेंशियल होगा, जो भी होगा आंसर, उसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम होगा। क्यों? क्योंकि पैरेलल है ना। ठीक है, फिर से ये दोनों तो सीरीज है, यहाँ पे अगर चार्ज जो भी जा रहा है इसमें भी उतना ही चार्ज जाएगा। सीरीज में तो चार्ज ये Q1 गया तो यहाँ पे भी Q1 ही जाएगा। यहाँ पे चार्ज कितना गया? Q2, तो यहाँ पे चार्ज कितना जाएगा? तुम कहोगे कि सर एंटायर सर्किट में जो चार्ज जाएगा, एंटायर सर्किट में जो चार्ज जाएगा वही चार्ज यहाँ से भी जाएगा। मतलब मुझे अगर क्वेश्चन में ऐसे बोला कि Q1, Q2, Q3, Q4 निकालो, मतलब इससे कितना चार्ज गया, इससे कितना चार्ज गया, इससे कितना चार्ज गया, इससे कितना चार्ज गया। मान लो क्वेश्चन में ये कह रहा है कि ये Q1 है, ये Q2 है, ये Q3 है, ये Q4 है, तो मैं कहूंगा ये Q1 है तो ये भी Q1 है, इन दोनों के लिए सेम होना चाहिए। क्वेश्चन में तुम्हें कहा कि ये Q1 है, ये Q2 है, ये Q3 है, ये Q4 है, निकालो Q1, Q2, Q3, Q4 निकालो। बट मैं, मुझे तो पता है ना ये Q1 है तो ये भी Q1 होना चाहिए। चलो ये Q2 है तो इसको मैं Q2 लिखता हूं। ये क्या है तो फिर ये जितना चार्ज गया उतना ही चार्ज आया, ये मतलब पूरा सर्किट का जो चार्ज है वो इससे भी जाएगा। ठीक है, पहले बताओ Q1, Q2, Q3, Q4 का कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं है?
ठीक है, अल्टीमेटली मुझे क्या निकालना है, Q1, Q2 और कैपिटल Q, है ना, Q1, Q2 और कैपिटल Q। तो अब मैं ज़्यादा सॉल्व करने वाला हूं नहीं, तुम्हें कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तुम अगर चाहते हो कि पूरा सर्किट के लिए तुम Q equal to C भी लिखो, पूरा सर्किट के लिए तुम Q equal to C भी लिखो, तो पूरा सर्किट का पोटेंशियल दिया हुआ है, पूरा सर्किट का Capacitance तुम्हें निकालना है। कैसे निकालना है, ये दोनों सीरीज है, इसके साथ जो भी आंसर होगा ये पैरेलल में होगा। फिर से ये दोनों सीरीज है, इसका इक्विवेलेंट जो भी आंसर होगा इसके साथ ये पैरेलल होगा। अब ये तीनों मिला के तुमने एक आंसर बना लिया, इसके साथ ये क्या है कैसे पता करना है, कैसे पता करना है, इन तीनों में कितना चार्ज जा रहा है, इन तीनों में लेके Q1 plus Q2 जा रहा है, और इसमें कितना जा रहा है, इसमें भी Q1 plus Q2 जा रहा है, मतलब कैपिटल Q जा रहा है। इसका मतलब इसका जो अभी आंसर हुआ इसके साथ ये सीरीज में होगा, फिर इसका जो भी आंसर हुआ इसके साथ इसका सीरीज वाला, मतलब C one C two by C one plus C two करना है, तो तुम्हें क्या मिल जाएगा, इक्विवेलेंट Capacitance मिल जाएगा। तो इससे तुम्हें क्या पता चलेगा, इससे तुम्हें यह पता चलेगा कि टोटल चार्ज कितना हो गया। ठीक है, चलो अब क्या करना है, तो फिर अब एक काम कर सकते हैं, तुम अगर Q1 Q2 निकालना चाहते हो ना, तुम यहाँ पे इस पूरा सर्किट में, सॉरी कैपिटल Q कैसे निकालना मैंने बता दिया, पूरा सर्किट का तुम्हें इक्विवेलेंट Capacitance निकालना है, पूरा सर्किट का तुम्हें पोटेंशियल पता है। ठीक है, अब तुम कहोगे सर ठीक है कैपिटल Q निकल गया, Q1 Q2 कैसे निकालना है, फिर मुझे पोटेंशियल भी निकालना है, इसका पोटेंशियल कितना है, इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल कितना है। एट क्वेश्चन है ना इसमें। तो बात को समझो, इस पूरा सर्किट में, इस पूरा सर्किट में यहां तक, यहां पे तुम्हारे पास जो इक्विवेलेंट Capacitance है वो कितना है, समझ रहे हो ना, कहा किसके लिए बात कर रहा हूं, इसके लिए, इस जगह के लिए, समझो बात को, वरना कर नहीं पाओगे। इसको रब कर देते हैं ना, नहीं तो समझ ही नहीं पाओगे बाद में। यही जगह इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। हमें एक चीज़ पता चल गया कि ये वाला पोटेंशियल 300 नहीं है, ये वाला पोटेंशियल 300 नहीं है, बट यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल सेम है, वो हमें पता है। अब हम जो निकालने वाले वो समझो बात बारीकी से। यहाँ पे इस जगह पे, सिर्फ इस जगह पे, इस जगह पे हम क्या करेंगे, Q equal to C V लिखेंगे। ठीक है, इस जगह पे हम, हम क्या करेंगे, Q equal to C V लिखेंगे। तो देखो Q जो है इस जगह का Q तो कैपिटल Q ही होगा जो अभी अभी हमने निकाला है, है ना। अभी अभी हमने पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance निकाला, उसके बाद पूरा सर्किट का पोटेंशियल पता था तो पूरा सर्किट का चार्ज भी निकल गया। अब हम इस पार्ट में सॉल्व कर रहे हैं प्रॉब्लम को, सिर्फ इस पार्ट में। तो इतना पार्ट में हमारे पास चार्ज कितना हो गया, वो तो total charge flowing the circuit ही है। क्यों? क्योंकि यहां से अगर Q निकल रहा है, वो इसमें Q1 गया तो इसमें Q2 गया, ठीक है ना? तो चार्ज क्यू है। अब देखो, इस जगह का जो इक्विवेलेंट Capacitance है, वो कितना है? अभी अभी तुमने जो पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance निकाला है ना कॉपी में तो वहाँ पे तुमने देखो इसका भी सॉल्व किया है। पहले इसका ही सॉल्व किया, पहले तुमने क्या किया? इन दोनों का सॉल्व किया, इसके साथ इसको डायरेक्ट ऐड कर दिया पैरेलल होने की वजह से। तो बस अभी मुझे इतना ही आंसर चाहिए, इसको नहीं चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ। फिर से, ये वाला चीज़ तुम पहले ही कर चुके हो। कब कर चुके हो? जब तुम पूरा सर्किट का इक्विवेलेंट Capacitance निकाले हो, कैसे निकाले हो? तब तुमने पहले तो इसका भी निकाला था, इन दोनों का निकाला, फिर इसके साथ जो भी हुआ इसको डायरेक्ट ऐड किया। तो इतना Capacitance कितना है? वो तुम्हारे पास है वैल्यू करो कॉपी में तो है वैल्यू तो ये वाला यहाँ पे लिखना है सी पोटेंशियल वो तो निकालेंगे अभी हम, वो तो अभी हम निकालेंगे। तो इससे क्या पता चलेगा? इस जगह का पोटेंशियल पता चलेगा। तो इस जगह का अगर पोटेंशियल पता चल गया मतलब इस कैपेसिटर का पोटेंशियल भी तुम्हें पता चल गया, है ना? इस जगह का पोटेंशियल पता चल गया मतलब इसका भी पोटेंशियल तो एक आंसर तो हो गया। इसका पोटेंशियल कितना है? यहाँ से निकल गया। एक आंसर हो गया। अब बात को सुनो। इसका पोटेंशियल जितना भी है, यहाँ का भी पोटेंशियल उतना ही है। तो फिर इसका पोटेंशियल कितना है? टोटल पोटेंशियल 300 है और बाकी पोटेंशियल माइनस कर दो, अभी जो निकाला तुमने, है ना? तो इसका पोटेंशियल निकल जाएगा। कैसे किया? यहाँ का जो भी पोटेंशियल है, वही पोटेंशियल यहाँ का भी होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों पैरेलल है। अच्छा टोटल पोटेंशियल कितना है? 300 क्या यहाँ का पोटेंशियल 300 है? नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ ड्रॉप हो रहा है। तो इसका पोटेंशियल कितना है? 300 माइनस यहाँ का पोटेंशियल या फिर यहाँ का जो भी है सेम ही है। तो इसको निकल 300 माइनस जो निकाला तुमने अभी ये वाला पोटेंशियल इसको यहाँ पे लिख दो। तो जो आंसर होगा 300 माइनस जो यहाँ से निकाला तुमने, इसको लिख दो तो इसका पोटेंशियल हो जाएगा। ठीक है? खत्म। इसका पोटेंशियल का आंसर खत्म, इसका पोटेंशियल का आंसर खत्म। अब देखो, ये 200 है, ये भी 200 है। यहाँ से चार्ज Q1 गया तो यहाँ से भी चार्ज Q1 गया। फिर से, ये 200 है तो ये भी 200 है, किताब में मिल रहा है तुम्हें। फिर हमें पता है यहाँ से अगर मैं Q1 charge भेज रहा हूँ तो यहाँ से भी Q1 charge ही जा रहा है। मतलब इसका पोटेंशियल जो भी होगा, इसका पोटेंशियल सेम ही होगा। क्यों? क्योंकि दोनों का कैपेसिटर का Capacitance सेम है। तुम कहोगे कि सर सीरीज़ में पोटेंशियल सेम नहीं होता, ऑब्वियसली सेम नहीं होता। इसमें क्यों सेम हो रहा है? इसमें Capacitance का वैल्यू सेम है यार, सेम है। Capacitance का वैल्यू सेम होने की वजह से और सीरीज़ होने की वजह से सेम चार्ज जा रहा है, इसलिए दोनों का पोटेंशियल सेम होगा। मतलब इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम होगा। अब तुम कहोगे सर यहाँ का पोटेंशियल तो निकाल लिया यहाँ से, क्या यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल सेम है? नो, इस जगह का पोटेंशियल और इस जगह का पोटेंशियल सेम नहीं है।
ठीक है? यहाँ का पोटेंशियल तो तुमने यहाँ से निकाला। ठीक है? क्लियर है? जो मैं कह रहा हूँ ना, अगर तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, इसको रिपीट करके सुनो। नहीं तो पूरा मतलब होश उड़ जाएगा, क्या कह रहे हैं सर, यहाँ का यहाँ का, वहाँ का क्या है? मतलब ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जहाँ पे तुम्हें ये भी सीखने को मिल रहा है कि सीरीज़ में सर ने बोला कि सीरीज़ में पोटेंशियल सेम नहीं होता, बट इस प्रॉब्लम में सीरीज़ में पोटेंशियल सेम हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ से Q1 charge आ रहा है तो यहाँ से भी Q1 charge आ रहा है। इसका अगर 200 पिकोफैराड है, इसका भी 200 पिकोफैराड है है ना? तो इस जगह का ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट, ए बी का पोटेंशियल जितना भी होगा बी सी का पोटेंशियल भी उतना ही होगा, क्योंकि दोनों का Capacitance जो है ना सेम है। तो अब तुम मेरे से पूछोगे सर ठीक है मान लिया, अब इस वाले पोटेंशियल या फिर इस वाले पोटेंशियल को कैसे निकालें, है ना? तो Q1 तुम्हें पता है क्या? Q1 तुम्हें पता है। अब तुम कहोगे Q1 तो पता है, तो यहाँ पे अप्लाई करो Q equal to C V. तो यहाँ पे Q equal to C V apply करने से जो भी पोटेंशियल होगा आंसर, यहाँ पे फिर से अप्लाई करने की जरूरत नहीं, सेम ही होगा। तो यहाँ का पोटेंशियल जो भी आंसर मिला डायरेक्ट बोल दो कि इसका पोटेंशियल भी उतना ही है। इसको अगर समझ में नहीं आ रहा तो फिर से रिपीट करके सुन लो, मैंने सारा पॉइंट्स बता दिया। फिर भी अगर तुम्हें कोई दिक्कत हो रहा है कमेंट में बताओ, करवा दूँगा फिर से, ठीक है। बट अब कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए। ये ऐसा प्रॉब्लम है जिसमें सारा फंडा तुम्हें अच्छी तरीके से मतलब समझ में आएगा अगर तुम समझते हो तो, ठीक है। चलो तो और एक प्रॉब्लम कर लेते हैं जल्दी जल्दी। मान लो मेरे पास एक कैपेसिटर है जिसका Capacitance C है और इन दोनों का डिस्टेंस जो है डी है, ठीक है। इन प्लेट्स है, इन प्लेट्स जो है एरिया ए है, ठीक है। और इन दोनों के बीच में मतलब तुम्हारे पास यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है तो यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज होगा, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। इस इलेक्ट्रिक फील्ड को ई से लिखता हूँ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो यहाँ पे एक पोटेंशियल डिफरेंस होगा, पोटेंशियल को मैं वी से लिख रहा हूँ। मतलब तुम्हारे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसका डिस्टेंस डी है, Capacitance C है, एरिया ए है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस भी है। तो मैंने तुम्हें कहा इन दोनों का प्लेट्स का अगर डिस्टेंस मैंने ट्वाइस डी कर दिया इस सिस्टम में, बाकी सारा चीज मतलब एरिया वेरिया सब ठीक है, मैंने डिस्टेंस ट्वाइस डी कर दिया तो नया जो न्यू जो Capacitance होगा वो कितना होगा, न्यू जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जो नया होगा इस वजह से सेपरेशन ट्वाइस डी होने की वजह से कितना होगा, और एनर्जी जो कि हाफ सी we square होता है जो न्यू होगा वो कितना होगा, ठीक है।
इसको मैं कर सकता हूँ बट अभी करना नहीं चाहता, ये होमवर्क रहने देते हैं। चलो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और मुझे ज़रूर बताना कि एक्सरसाइज 2.25 समझ में आया कि नहीं, और इसको ट्राई करना है तुम्हें, ये वाला सारा फिजिकल क्वांटिटी तुम्हें मुझे बताना है कि कितना होगा, नया जो होगा वो कितना होगा। क्वेश्चन तुम्हें समझ में आ गया, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसका कुछ फिजिकल क्वांटिटीज तुम्हें गिवन है इनिशियली, क्या क्या, ये प्लस क्यू चार्ज है तो ये माइनस क्यू है, दोनों का एरिया जो है प्लेट्स का वो ए है, पोटेंशियल डिफरेंस बी है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, separation between the two plates D है। अगर मैंने separation between the two plates twice D कर दिया तो ये सारा वैल्यू तुम्हें बताना है, बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और सब्सक्राइब करने वाला चीज़ कितने दिन बताऊं यार, जो नए हो ना सब्सक्राइब किया करो, और जो पहले से हो उनको तो बहुत बार बता चुका हूँ, कितनी बार बताऊँ। चलो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye, फिर मिलेंगे।